DPS Senior Secondary School Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class 12, 50% discount on girls fees. Online admission open. Visit dpsajmer.in.
अभी तक तो हमारे पास में वही केसेस हैं जो कल की जानकारी थी। कुल मिला के 323 मरीज हमारे पास में JLN medical college में पॉजिटिव आ चुके हैं, जिसमें ब्यावर का कपल भी है, ब्यावर के 2 लोग और भी हैं और वैशाली नगर का एक कपल भी है। और एक जो मृत्यु हुई थी वो मैंने कल आपको जानकारी दी कि वो बांदर सिंदरी की महिला थी, लेकिन मृत्यु उनकी जयपुर जाके हुई थी और जो उसके बाद शव का जब पोस्ट टेस्ट किया वो पॉजिटिव आया। अभी तक हमारे जो पेशेंट हैं वो सारे के सारे स्टेबल हैं। एक पेशेंट हमारा ICU में है, वो भी लेकिन इतना खतरे में नहीं है, ठीक है। अब जो हमारी कवायद है कि ये कि JLN को हम खाली करें, जो पेशेंट यहाँ भर्ती हैं उनकी गाइडलाइन के हिसाब से डिस्चार्ज करना होगा और जो बचे हुए मरीज़ हैं उनको हम corona Covid care centre जो CMHO ने डेवलप किया है उसमें भेजें और फिर उसके बाद इस JLN को स्टरलाइज़ करें और नॉन कोविड कार्यों के लिए इसको प्रयोग लें। क्योंकि अब जो हमारे पास जगह, अब तक हमारे काम चल रहा था, लॉकडाउन था तो लोग ज़्यादा नहीं आ रहे थे, अब लॉकडाउन में ढील मिली है तो हमारे जो नॉन कोविड पेशेंट हैं वो काफ़ी बड़ी तादाद में आ रहे हैं। जगह की थोड़ी सी शॉर्टेज हो रही है हमारे पास में, तो हम जल्दी से जल्दी चाहते हैं कि जो जेल मेडिकल कॉलेज, जो जेल हॉस्पिटल है, जो मुख्य बिल्डिंग है, उसको खाली करके, उसको स्टरलाइज करके, सैनिटाइज करके और हम नॉन कोविड कार्यों में इसको काम लें।
सर, ऐसे में गर्मी ज़्यादा पड़ रही है, लू के थपेड़े पड़ रहे हैं, तो इससे किस तरह से?
निश्चित रूप से ये भी एक बीमारी का कारण है। गर्मी, तेज़ गर्मी भी बीमारी का कारण है। इसमें लू का खतरा बहुत ज़्यादा होता है, हीट स्ट्रोक का खतरा बहुत ज़्यादा होता है। इन दोनों से, इनसे बचने के लिए भी करीब करीब वही रूल हैं जो कोरोना से बचने के लिए हैं। जितना संभव हो घर के अंदर रहें, घर के बाहर कम से कम निकलें। बहुत ज़्यादा काम हो तो ही, विशेष अति आवश्यक काम हो तो ही घर से बाहर निकलें। और घर से बाहर निकलते वक्त शरीर के लगभग सभी अंगों को ढक के निकलें। मुंह पर कपड़ा होना चाहिए, मास्क होना चाहिए, ये तो कोरोना के लिए है। सर ढका हुआ होना चाहिए, बाहें ढकी हुई होनी चाहिए, पूरा पैंट पहना हुआ होना चाहिए। ये सब लू से बचने के उपाय हैं। खाली पेट घर से बिल्कुल बाहर नहीं निकलें। जितना संभव हो पेय पदार्थों का प्रयोग ज़्यादा करें। पीने की चीज़ें, पानी हो, दूध हो या लस्सी हो, छाछ हो, इस तरह की जो भी चीज़ हो, नींबू की शिकंजी हो, कैरी पानी हो, इनका प्रयोग ज़्यादा करें, जिससे शरीर में जो हमारे लवणों की कमी हो जाती है तेज़ धूप से, पानी की कमी हो जाती है पसीने से, उस सब की पूर्ति लगातार नियमित रूप से होनी चाहिए। साथ ही साथ तेज़ धूप में आने के बाद हमें एकदम से ठंडा पानी, एकदम से ठंडी चीज़ें नहीं खानी चाहिए। थोड़ी देर इंतज़ार करना चाहिए जिससे कि बॉडी का जो टेम्परेचर है वो हमारा इक्वलाइज़ हो जाए, नॉर्मल हो जाए, उसके बाद ही हम ठंडा पानी पिएँ। और नहीं पानी पीना है तो सादा पानी पिएँ या मटके का पानी पिएँ। एकदम से फ्रिज का पानी हमें या फ्रिज की ठंडी चीज़ें तुरंत आते ही नहीं लेनी चाहिए।